तो फ्रेंड्स, आज है अपने पास होंडा सिटी का वी वेरिएंट मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ये जो आता है, ऑटोमेटिक में भी आपको मिल जाएगा, लेकिन मैंने आप इसमें आपको वी वाला जो सिलेक्ट किया है ये मैनुअल ट्रांसमिशन में ही मिलेगा। सबसे पहले हम इस गाड़ी का रिव्यू जो है वो स्टार्ट करते हैं।
Hello everybody and welcome back to our channel study autos and tech. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना।
और सबसे पहले आप देखिए इसकी की आपको मिल जाती है कुछ ऐसी जिसमें आपको लॉक अनलॉक और इसी के साथ आपको बूट का भी ऑप्शन की में दिया गया है। तो हम आगे से स्टार्ट करते हैं कि गाड़ी में हमें क्या-क्या देखने को मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे आपको होंडा का लोगो मिल जाता है और साथ में आपको क्रोम फिनिश दी गई है जो कि कंप्लीट वहाँ से लेके यहाँ लास्ट तक कनेक्ट करती है, ठीक है। और यहाँ आपको हेडलाइट का सेटअप दिया गया है। ये आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलेंगे, लेकिन हेलोजन यूनिट ही मिलने वाली है अंदर, और ये आपको एलईडी डीआरएल दिया गया है। कुछ ऐसा दिखेगा आपको फ्रंट का लुक, और नीचे जो आपको फॉग लैम्प मिलेंगे वो भी आपको हेलोजन में ही मिलने वाले हैं। तो चलिए अब देख लेते हैं इसकी साइड प्रोफाइल। साइड प्रोफाइल कुछ ऐसी दिखेगी आपको जिसमें आपको अलॉय व्हील भी देखने को मिलेंगे। और ओ की बात करूं तो यहाँ पर आपको टर्न इंडिकेटर इसी के ऊपर दिए गए हैं और ये ऑटो फोल्डिंग के साथ आपको मिल जाते हैं, जो कि आप इलेक्ट्रॉनिकली अंदर से एडजस्ट इसको कर पाएंगे, ठीक है। और यहाँ आपको रिक्वेस्ट सेंसर दिया गया है, यहाँ से गाड़ी को अनलॉक कर सकते हैं, लॉक भी कर पाएंगे। और ये है इसका सेकंड प्रोफाइल, साइड प्रोफाइल आप देख लीजिए। यहाँ भी आपको की होल, मतलब की के लिए आपको इंसर्ट करने के लिए जगह मिल जाएगी। बाकी यहाँ रिक्वेस्ट सेंसर भी दिया गया है। तो अब चलते हैं पीछे का प्रोफाइल देख लीजिए। यहाँ पर आपको होंडा का लोगो मिल जाएगा और जो बूट है वो आपको मैं ओपन करके दिखा देता हूँ की से ही। ये देखिए बूट ओपन हो चुका है और इसका जो बूट है वो आपको मिलेगा 506 लीटर का, ठीक है। बहुत ही बड़ा बूट आपको मिल जाएगा क्योंकि ये सेडान कार है तो ऑब्वियसली इसमें बूट जो है वो आपको ज़्यादा ही मिलेगा। और इसी के साथ जब आप इस पीछे की लाइटिंग देखेंगे तो ये कंप्लीट एलईडी सेटअप आपको मिल जाता है, जिसमें आपको इंडिकेटर्स और पीछे की जो ये बल्ब है ये सारे मिल जाते हैं। और ये आपको ब्रेक लाइट मिल जाती है जो कि यहाँ तक आपको साइड प्रोफाइल तक ये कनेक्ट करती हुई नज़र आएगी। यहाँ, यहाँ पर आपको सिटी की बैजिंग मिल जाती है। और ये है इसका जो टेक्नोलॉजी होंडा यूज़ करती है, आईवी टेक का जो इंजन मिलता है उसकी बैजिंग, ठीक है। तो चलिए अब चलते हैं गाड़ी के अंदर। कुछ ऐसा लुक आपको देखने को मिलेगा जब आप डोर खोलेंगे। और ये जो फिनिश है ना, बीज कलर का जो ये कॉम्बिनेशन है, ये बहुत ही प्यारा लग रहा है। अब मैं गाड़ी के अंदर बैठ के आपको दिखा देता हूँ।
यहाँ देखिए आपको कंप्लीट जो इसके कंट्रोल्स हैं वो मिल जाएंगे विंडो के। यहाँ पर ये जो ड्राइवर साइड का विंडो है ये आपको ऑटो पिंच मिलेगा और बाकी सारे कंट्रोल्स आपको दिए गए हैं। और ये जो है यहाँ से आप ओ आर वी एम को एडजस्ट कर पाएंगे आगे पीछे ऊपर नीचे जहाँ भी आपको करना है। तो फ्रेंड्स कुछ ऐसा डैशबोर्ड आपको देखने को मिलेगा और ये जो डैशबोर्ड है ये बिल्कुल फ्लैट है। और प्लास्टिक क्वालिटी की अगर मैं बात करूं तो प्लास्टिक क्वालिटी भी काफ़ी सही है और यहाँ पर भी आपको प्लास्टिक ही मिलता है। जैसे इसके अपर वेरिएंट्स में आपको यहाँ पर थोड़ा सा लेदर फिनिश भी देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पर आपको कोई भी लेदर फिनिश देखने को नहीं मिलेगी, ये सारा प्लास्टिक ही है। ये हो गया एक एसी वेंट जिसको आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं, थोड़ा सा मतलब एयर वगैरह का फ्लो कंट्रोल कर पाएंगे। और ये है, ये कंप्लीट आपको पियानो ब्लैक फिनिश मिलेगी और ये मैट मिलेगी आपको। और ये हो गया दूसरा एसी वेंट और ये हो गया यहाँ एसी वेंट और कंप्लीट फोर एसी वेंट आपको मिल जाते हैं। और ये है आपकी एट इंचेज की टच स्क्रीन जिसमें आपको एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले का ऑप्शन दिया गया है। ये सारे फीचर आपको इसमें मिल जाएंगे। और जो ये इसके स्विचेज हैं ये मतलब टच वाले तो नहीं है, ये प्रेस होते हैं, थोड़े से प्रेस होते हैं, प्लास्टिक क्वालिटी के ही दिए गए हैं। यहाँ पर आपको हज़ार्ड लाइट मिल जाती है। और ये है इसका ऑटो एसी, मतलब ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल इसमें आपको कंपनी प्रोवाइड कर रही है। ऑटो एसी है ये, ये इसकी नॉब्स हैं और कोई मतलब टच स्क्रीन टाइप इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है। बाकी नीचे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ थोड़ी सी स्टोरेज आपको दी गई है और यहाँ आपको दो यूएसबी चार्जर मिल जाते हैं। इसके अलावा आपको 12 वोल्ट का एक पावर सॉकेट भी मिल जाता है, यानी एक्सेसरी पावर आउटलेट यहाँ पर आपको दिया गया है फ्रंट में। और इस स्पेस की जब बात आती है तो यहाँ आपको दो कप होल्डर मिल जाएंगे। और ये है इसका गियर लीवर जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है और एक आपको इसमें रिवर्स मिल जाएगा। ये है इसका हैंड ब्रेक और यहाँ इसका हेडरेस्ट। और फ्रेंड्स जो ये फिनिश है और ये जो सीट कवर है ये कंप्लीट आपको फैब्रिक ही मिलते हैं, ठीक है। और इसमें आपको थोड़ी सी स्टोरेज का ऑप्शन भी दिया गया है, ठीक है। यहाँ भी आपको थोड़ा सा स्टोरेज का जिसमें आप कॉइन वगैरह रख सकते हैं। ये कंप्लीट प्रोफाइल है आगे का। अगर मैं ऊपर रूफ की बात करूं तो यहाँ पर आपको ये जो हैंडल हैं ये कोलेप्सिबल मिलते हैं। और सनवाइज़र की बात करें तो यहाँ पर आपको वैनिटी मिरर का ऑप्शन भी दिया गया है। यहाँ पर भी आपको वैनिटी मिरर का ऑप्शन दिया गया है। और जो I R V M है ये आपको मैनुअल ही एडजस्ट करना पड़ेगा, मतलब ये ऑटो डिमिंग है लेकिन मैनुअली आपको मिलेगा, ठीक है। अब स्टीयरिंग की बात कर लेते हैं तो ये है देखिए यहाँ पर होंडा का लोगो और यहाँ पर हॉर्न है। ये है वॉल्यूम अप डाउन, ये सारे कंट्रोल्स आपको दिए गए हैं। इसमें आपको क्रूज कंट्रोल भी मिल जाता है और एडास फीचर भी दिया गया है इसमें, जिसमें ये एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल जिसमें आपको मिल जाएगा। ये क्रूज कंट्रोल कैंसिल करने का और ये सारे आपको कंट्रोल दिए गए हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से बहुत ही अच्छे फीचर मिल जाते हैं आपको ड्राइविंग के हिसाब से। अब देख लेते हैं कि ये स्टीयरिंग जो क्या टिल्ट या टेलीस्कोपिक इसमें एडजस्टमेंट है या नहीं है। तो सिर्फ इसमें आपको टिल्ट एडजस्टेबल मिलेगी जिसमें आप इसको नीचे और ऊपर कर पाएंगे, ठीक है। और यहाँ से ये लॉक हो जाएगा। एस आर एस एयरबैग की बेजिंग है और इसमें अगर मैं एयरबैग की बात करूँ तो इसमें आपको चार एयरबैग मिलते हैं।
दो फ्रंट में और दो आपको साइड में कर्टन्स वाले मिल जाते हैं। और ये है इसके आगे के लैंप्स, जैसे मतलब बहुत ही अच्छी फिनिश दी गई है। ये प्रेस होते हैं और फिर ये जल जाते हैं और यहाँ आपको माइक की प्लेसमेंट दी गई है। और फ्रेंड्स ये है इसकी एमआईडी और इसके मीटर्स। तो मैं आपको गाड़ी एक बार ऑन करके दिखा देता हूँ। तो कुछ ऐसा आपको जो इनिशियल लुक है वो देखने को मिलेगा। देखिए सारी जो वार्निंग वगैरह सब कुछ है वो इसमें आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको आरपीएम मीटर मिलता है, इधर आपको स्पीडोमीटर मिल जाएगा और सारी इन्फॉर्मेशन आपको इधर और यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। बाकी आपको बीच में जो ये कलर्ड एमआईडी दी हुई है जिसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो बहुत ही अच्छे मतलब अच्छे से होंडा ने इसको एडजस्ट करके और अच्छे से इसको डिज़ाइन करके दिया है आपको। तो फ्रेंड्स ये हो गया इसके आगे के सारे फीचर्स। अब जो ये ड्राइवर सीट है ये मैंने अपनी हाइट के अकॉर्डिंग सेट कर ली है और अब हम पीछे चलेंगे जिससे हमें पता लग जाएगा कि पीछे का स्पेस मैनेजमेंट होंडा ने कैसा किया हुआ है इस गाड़ी में। और फ्रेंड्स जो ये ड्राइवर सीट है ये आपको कंप्लीट हाइट एडजस्टेबल के साथ दी हुई है। मैनुअली आप इसको एडजस्ट कर पाएंगे। मैनुअली का मतलब है ये इलेक्ट्रॉनिकली नहीं होगी, आप इस लीवर के थ्रू इसको एडजस्ट कर पाएंगे। तो ये है इसका रियर डोर। और अब हम चलते हैं पीछे। सीट मैंने बता दी थी कि मेरी हाइट के अकॉर्डिंग मैंने सेट कर ली थी। डोर को कर लेते हैं बंद। और अब देखिए आप इसमें, मैं सबसे पहले लेग स्पेस देख लीजिए। लेग स्पेस इसमें आपको बहुत ही अच्छा मिलता है, इतना लेग स्पेस इसमें आपको मिल जाएगा। और थाई सपोर्ट की बात करूँ तो थाई सपोर्ट भी काफ़ी सही है, थाई सपोर्ट में भी कोई दिक्कत नहीं है। और रियर में आपको ये एसी वेंट दिए हुए हैं। इसी के साथ आपको नीचे जो है वो दो पावर सॉकेट मिल जाते हैं, जहां पर आप कोई भी एक्सेसरी या चार्जर वगैरह लगा पाएंगे। और इस एसी वेंट को इससे आप इसका फ्लो कंट्रोल कर पाएंगे। पीछे बहुत ही अच्छा स्पेस लगा मुझे। और यहाँ पर इसमें आपको स्पीकर की प्लेसमेंट मिल जाती है। इसमें आपको चार स्पीकर मिल जाते हैं। ट्विटर का ऑप्शन इसमें नहीं है, इसके अपर वेरिएंट्स में आपको ट्विटर का ऑप्शन मिल जाएगा। और फ्रेंड्स ये है इसका रियर सीट का आर्मरेस्ट, जिसमें आपको दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं। यहाँ आप दो कप जो हैं वो इसमें प्लेस कर पाएंगे। ठीक है, इसको कर देते हैं बंद। और सीट बेल्ट आपको जो है वो सभी सीट्स पे मिल जाते हैं। सेफ्टी को लेके होंडा हमेशा से ही बहुत ही अच्छा परफॉर्म करती है। इस गाड़ी ने जो है वो फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग हासिल की हुई है, जिसमें आपको सारे सेफ्टी फीचर्स मिल जाते हैं। यहाँ तक कि एडास में भी आपको सारे सेफ्टी फीचर दे दे दिए गए हैं। तो ये आपको यहाँ पे सीट बेल्ट प्रोवाइड करती है। और अगर सीट्स की कंफर्ट की बात करूँ तो सीट्स का कंफर्ट भी मुझे अच्छा लगा। हालांकि फैब्रिक अपहोल्स्ट्री है, लेकिन फिर भी सीट्स का कंफर्ट जो है वो बहुत ही बढ़िया है। और आगे की जो ये दोनों सीट्स हैं इनमें आपको जो ये हेडरेस्ट है ये एडजस्टेबल मिल जाता है। यहाँ पर आपको जो है वो कैबिन लैंप मिल जाता है, जिसको आप ऐसे इस बटन से ऑन कर सकते हैं और बीच में रखेंगे तो ये डोर से ऑपरेट होगा। और इधर आपको कोलैप्सिबल डोर हैंडल मिल जाएंगे। तो कुछ ऐसा दिखता है आपको पीछे से इसका डैशबोर्ड। ठीक है, अगर मैं सेंटर हम्प की बात करूं तो सेंटर हम्प तो इसमें है। यहाँ पर मतलब एक अडल्ट तो
शायद अच्छे से ना बैठ पाए, लेकिन अगर बच्चा आपके साथ है उसको आप सेंटर में बैठाते हैं तो कोई परेशानी नहीं होगी। फिर भी अगर इसकी मैं हाइट की बात करूँ तो कम से कम तीन से चार इंच का ये हम्प इसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है। एकदम फ्लैट फ्लोर इसमें नहीं दिया गया है। और पीछे के जो ये हेडरेस्ट हैं ये आपको फिक्स मिलेंगे इस वेरिएंट में, जबकि जो दूसरे इसके वेरिएंट होने वाले हैं अपर वेरिएंट्स, उनमें आपको ये एडजस्टेबल मिल जाएंगे। तो ये हो गया इसका रियर पार्ट। अब फ्रेंड्स इसका बूट खोल के हम देखते हैं कि उसमें हमें कोई इल्यूमिनेशन वगैरह है, लाइटिंग वगैरह है, वो मिल जाती है या नहीं। चलिए बूट खोल के देख लेते हैं। यहाँ आपको रिक्वेस्ट सेंसर दिया गया है जिससे आपका बूट जो है वो ओपन हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मेरे ख्याल से ये जो आपको दिखाई दे रही है लाइट, ये इल्यूमिनेशन इसमें आपको मिल जाता है। और पूरा जो बूट है वो आपको कवर्ड मिलेगा, मतलब गाड़ी की बॉडी आपको कहीं से भी दिखाई नहीं देगी, ठीक है। और मेरे ख्याल से इसमें कोई हैंगिंग करने के लिए कोई हुक नहीं दिया गया, क्योंकि बहुत बड़ा बूट है, आपको हैंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप आराम से पीछे रख पाएंगे, ठीक है। तो चलिए इसको बंद कर देते हैं। 506 लीटर का बूट मैंने आपको बता दिया था। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपको मिल जाता है रियर कैमरा और ये आपको मिल जाते हैं इसके रियर सेंसर्स। अगर पीछे की विंडशील्ड के लिए बात करें तो यहाँ आपको जो है वो स्टॉप लैंप माउंटेड मिल जाएगा और ये जो विंडशील्ड है इसमें आपको डिफोगर का ऑप्शन भी मिल जाता है। यहाँ आपको शार्क फिन एंटेना जो है वो मिल जाता है और यहाँ आपको फ्यूल लिड मिल जाएगी जिसको आप अंदर से ओपन कर पाएंगे। अगर मैं टायर्स की बात करूँ फ्रेंड्स तो इसमें आपको एलॉय मिलते हैं, इस वेरिएंट में आपको एलॉय मिलते हैं। और कंप्लीट टायर प्रोफाइल की बात करूं तो ये देख लीजिए आप, एक सौ पिचासी बाई साठ आर पंद्रह यानी पंद्रह इंचेज के ट्यूबलेस रेडियल टायर आपको मिल जाते हैं एम आर एफ कंपनी के। चलिए अब इसका बोनट मैं खोल के दिखा देता हूं और इंजन की पावर वगैरह है वो सारी बता देता हूं। यहाँ से जो है वो आप बोनट को खोल पाएंगे। तो ये है इसका इंजन पार्ट फ्रेंड्स, देख लीजिए। इसमें आपको 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलता है जिसमें आपको 121 bhp की पावर ये आपको प्रोड्यूस करके देगा और 145 न्यूटन मीटर का टॉर्क इसमें आपको मिल जाएगा। माइलेज की बात करूं तो इसमें आपको 18 से 20 की माइलेज जो वो कंपनी क्लेम करती है। बाकी आपकी ड्राइवेबिलिटी पे डिपेंड करता है कि आप कैसे गाड़ी को ड्राइव करते हैं। अगर स्पेसिंग की बात करें तो मेरे ख्याल से कोई भी ज़्यादा स्पेस आपको नहीं दिखता है, मतलब गैप्स नहीं दिखते हैं। अच्छा खासा आपको फिट एंड फिनिश दी गई है गाड़ी के इंटीरियर से लेके इंजन से लेके सब जगह आपको अच्छी फिट एंड फिनिश मिल जाती है। तो चलिए इसको कर देते हैं बंद। अब बात करते हैं इसके प्राइसिंग की।
बहुत ही हैवी है, इसीलिए इसने फाइव स्टार इसने रेटिंग को हासिल किया है। और फ्रेंड्स अगर इसके प्राइस की बात करूँ तो इसका प्राइस स्टार्ट होता है एस वेरिएंट का ग्यारह लाख सत्तावन हज़ार से। ऑन रोड की बात करूँ तो एस वेरिएंट आपको मिल जाएगा तेरह लाख पंद्रह हज़ार और इसका top model आपको मिल जाएगा सोलह लाख अस्सी हज़ार का, ठीक है।
दोस्तों अगर आप Karnal एरिया से हैं या Karnal के आसपास के एरिया से हैं तो आप कर्टसी होंडा से कांटेक्ट कर सकते हैं। उनके पास लगभग सभी गाड़ियां सभी मॉडल्स में हमेशा अवेलेबल रहती हैं और चार और पाँच के आसपास इनके पास जो होंडा की नई एसयूवी है एलिवेट वो भी आने वाली है। तो इनका एड्रेस है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और मैंने मिस्टर Krishan Kumar जो कि इनके सेल्स टीम में के एक मेंबर हैं, उनका कॉन्टैक्ट नंबर मैंने दिया हुआ है, उनसे आप डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर आपको कोई भी कार की इंक्वायरी करनी है या फिर आपको नई होंडा जो एसयूवी है एलिवेट अगर उसको बुक करवाना है तो आप डायरेक्ट उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी एसयूवी आने वाली है और आप इसके लिए चैनल से भी जुड़े रहें ताकि आपको आने वाले टाइम में उसका कंप्लीट रिव्यू मैं आपको दूंगा।
तो ये थे इसके प्राइसिंग और कंप्लीट जानकारी आपको दी है मैंने इस वेरिएंट की, वी वेरिएंट की। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर वो भी कोई सेडान कार देख रहे हैं तो honda city उनके लिए बेस्ट हो सकती है अगर इस बजट में आप देख रहे हैं तो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लेफ्ट वाली वीडियो पे क्लिक कीजिए जिसमें हमने एक्सएल सिक्स के बारे में कंप्लीट जानकारी दी है, और राइट वाली वीडियो पे क्लिक कीजिए जिसमें हमने ट्राइबर जो कि सेवन सीटर कार है इंडिया की सबसे सस्ती और फोर स्टार के साथ, उसकी जानकारी दी है। तो चलिए friends, thanks, have a good day, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।